Adjustment number four, depreciation. इसको हम दो पार्ट में करेंगे। देखिए जिसके ऊपर मैं स्टार लगा रहा हूं ना, इसका एक और पार्ट आएगा, ये कमिंग सून में मान लो आप, इसके ऊपर भी डेप्रीशिएशन। अगर हम डेप्रीशिएशन की बात करें तो सर अगेन ये दो जगह गिवन हो सकता है, या तो गिवन होगा आपको ट्रायल बैलेंस में, given in trial balance. Sir दूसरा कहां गिवन हो सकता है? एडजस्टमेंट में। अगर ये आपका गिवन हुआ ट्रायल बैलेंस में तो कितनी एंट्री? एक एंट्री। और कहां जाएगा सर अगर डेप्रीशिएशन गिवन हुआ तो प्रॉफिट एंड लॉस के debit side, profit and loss के डेबिट साइड। अगर हुआ ट्रायल बैलेंस में, सॉरी एडजस्टमेंट में, तो दो एंट्री। सर दो एंट्री कहां? बहुत सिंपल सी बात है, एक तो चला जाएगा बैलेंस शीट में और एक चला जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस में। लॉस में एक चला जाएगा profit and. Sir balance sheet की अगर बात करें तो बैलेंस शीट में हो जाएगा less from asset, from assets.
और प्रॉफिट एंड लॉस में डेबिट साइड चला जाएगा, प्रॉफिट एंड लॉस में डेबिट साइड चला जाएगा। सर एग्जाम्पल मान लेते हैं मशीनरी पचास हजार है एंड डेप्रीशिएशन टेन परसेंट है। डेप्रीशिएशन कितने परसेंट है? टेन परसेंट। आंसर, आप एसेट साइड में जाओगे सर, एसेट साइड में जाने के बाद आप लिखोगे मशीनरी और पचास हजार यहां से माइनस कर दोगे डेप्रीशिएशन पांच हजार और बैलेंस शीट के एसेट्स में बच जाएगा। अब बताइए पी एंड एल में कितना जाएगा? पी एंड एल में चला जाएगा हमारा पांच हजार रुपए। क्लियर है? ये था एडजस्टमेंट नंबर फोर। इसका सेकंड पार्ट आते हैं जब प्रोविजन फॉर डेप्रीशिएशन देता है। ये सिर्फ था डेप्रीशिएशन, इसके बाद देखेंगे हम प्रोविजन फॉर डेप्रीशिएशन।